लोकसभा सीट से प्रत्याशी बदल गया है। जी हां, अब यहां पर मीरा यादव चुनाव लड़ेंगी। मीरा यादव दीप नारायण यादव की पत्नी हैं। जी हां, हम वही दीप नारायण यादव की बात कर रहे हैं जो विधायक हैं। मीरा यादव पूर्व विधायक भी रह चुकी हैं। अब वह खजुराहो संसदीय क्षेत्र से अपनी किस्मत आजमाने जा रही हैं, लेकिन इस सीट पर वीडी शर्मा एक बड़े दावेदार माने जाते हैं। देखने वाली बात यह है कि क्या मीरा यादव वीडी शर्मा को टक्कर दे पाएंगी। गठबंधन की सीट पर मीरा यादव को उतारा गया है। मीरा यादव समाजवादी पार्टी का एक बड़ा चेहरा है, जिस कारण से अनुमान ये भी लगाया जा रहा है उनके साथ उनके पति दीप नारायण यादव का भी चेहरा सामने लोगों के लगा हुआ है। तो इस सीट से लड़ने के कारण उम्मीद ये लगाई जा रही है कि गठबंधन वाली सरकार खजुराहो संसदीय क्षेत्र से दो प्रकार के मत हासिल करेगी। सपा और कांग्रेस की जो वोटर्स हैं उनको अपनी तरफ आकर्षित करने का काम करेगी। लेकिन वीडी शर्मा यहां से एक बड़े दमदार प्रत्याशी हैं। एक बड़े दमदार प्रत्याशी को क्या मीरा यादव टक्करी दे पाएंगी, ये बड़ा सवाल लोगों के मन में भी आ रहा है। इसके पूर्व अमिताभ बच्चन के पुत्र अभिषेक बच्चन की भी उम्मीद यहां से लड़ने के लिए सामने आई थी, लेकिन किसी प्रकार का ऐसी ऑफिशियल घोषणा नहीं की गई थी कि अभिषेक बच्चन यहां से चुनाव लड़ने वाले हैं। लेकिन मीरा यादव को यहां से उतारा गया है। अब देखने वाली बात ये होगी कि मीरा यादव वीडी शर्मा को कितनी बड़ी टक्कर दे पाती हैं।